उत्तर प्रदेश पुलिस की ओर से नई रिक्रूटमेंट एक्टिवेट किया गया है। कैसे आप इसमें आवेदन करेंगे इसके बारे में हम यहाँ पे प्रोसेस देखेंगे। इसमें कांस्टेबल पीएसी स्पोर्ट कोटा की वैकेंसी है। ऑनलाइन आप सभी कैंडिडेट इसमें फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। टोटल 546 के पदों पर वैकेंसी जारी किया गया, जिसकी पे स्केल बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ रुपीज़ प्रत्येक महीने की और प्लस ग्रेड पे आपको दो हज़ार मिलेगा। सिलेक्शन होने के बाद यूपी में आपको ये जॉब करना पड़ेगा। इसके लास्ट डेट 1 जनवरी 2024 है। ऑनलाइन आप इसमें आवेदन करेंगे। ऑफिशियल वेबसाइट की ये लिंक है। 14 दिसंबर 2023 से ये फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हुआ है। इसकी लास्ट डेट 1 जनवरी 2024 है। इसमें सभी कैंडिडेट के लिए चार सौ रुपीज़ पेमेंट करना पड़ेगा। आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट करेंगे। डेट ऑफ बर्थ जो इसमें मांगा गया है 1 जुलाई 2023 से एज लिया जाएगा। 18 से 22 वर्ष के कैंडिडेट इसमें फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई करेंगे। जिसमें स्पोर्ट की सर्टिफिकेट मांगी गई हैं, इस साइड में आपको दिखाया गया है। यहाँ पे जितने भी स्पोर्ट सर्टिफिकेट मेंशन की गई हैं, इन सभी के लिए आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो इनमें से आप चेक कीजिए, जो भी आपके पास स्पोर्ट की सर्टिफिकेट है उसके द्वारा आप फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा, पहले आपका फिजिकल टेस्ट दिया जाएगा, इसके बाद स्पोर्ट ट्रायल होगा और इसके बाद आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किए जाएंगे। इसके बाद मेडिकल एग्जामिनेशन होने के बाद आपका इसमें होगा सिलेक्शन। भर्ती को अप्लाई करने के लिए आपके पास बारहवीं की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए इंडिया के किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड के द्वारा। उसके साथ आपका पार्टिसिपेट गेम होनी चाहिए, जो भी यहाँ पे गेम लागू की गई हैं इनमें से कोई भी गेम आपके पास होनी चाहिए। तो चलिए कैसे आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे इसके बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले इस वेबसाइट पे आना है। इसका लिंक हमने ऑलरेडी नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दिया है। पहली बार आप अप्लाई करेंगे तो पहले इसमें रजिस्ट्रेशन करेंगे। यहाँ पे बटन मिलता है न्यू रजिस्ट्रेशन का, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहले मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको लिखनी है। इसके बाद नीचे कैप्चा आपको मिलता है, इस बॉक्स में आपको लिखनी है। इसके बाद आप अगर डिजी लॉकर के द्वारा लॉगिन करना चाहते हैं तो यहाँ फर्स्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। अगर आप बिना डिजी लॉकर के द्वारा आप लॉगिन करना चाहते हैं तो सेकेंड ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद जैसे ही क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर एक वन टाइम पासवर्ड भेजा जाएगा जिसे ओटीपी कहते हैं। यहाँ ओके के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। इसके बाद ओटीपी लिखना है और यहाँ सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते हैं सक्सेसफुल वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद कुछ इस प्रकार से ये ऑप्शंस मिल जाएगा। आपको थोड़ा सा नीचे करना है, बेसिक डिटेल्स मेंशन करनी है। सबसे पहले यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम लिखेंगे, मिडिल नेम है तो यहाँ पे लिखेंगे, नहीं तो आप इसे खाली छोड़ेंगे। इसके बाद यहाँ पे लास्ट नेम लिखेंगे एंड यहाँ पे अपने पिता का नाम लिखना है, यहाँ पे माता का नाम लिखना है। इसके बाद यहाँ पे एक कैलेंडर मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पे अपने डेट ऑफ बर्थ को आप सर्च करके इसमें सेलेक्ट करेंगे। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद कितने साल, कितने महीने और कितने दिन के यहाँ पे बताया जाएगा। इसके बाद यहाँ पे ईमेल एड्रेस लिखेंगे। यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट करेंगे कि आप मेल हैं या फीमेल हैं। इसके बाद अपना मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे अपना कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे, जनरल, ओबीसी या एससी एसटी। अगर आप ओबीसी कैटेगरी से आएंगे तो आपको नॉन क्रीमी लेयर या क्रीमी लेयर में आते हैं, यहाँ पे आपको यस करना पड़ेगा।
एंड इसके बाद अपना आधार नंबर यहाँ पे लिखना है। यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन विजुअल मार्क लिखनी है। चोट लगा हुआ हो या तिल का निशान हो या कोई भी ऐसा निशान है उसे आप इसमें लिखेंगे। कोई निशान नहीं है तो आप यहाँ पे नो मार्क लिख सकते हैं, लेकिन आपको कंपलसरी एक अपने बॉडी की पहचान देनी पड़ेगी। इसके बाद आपको नीचे करनी है। यहाँ पे आपको बटन मिलता है नेक्स्ट या अगला, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद कुछ इस प्रकार से आपका ये डिटेल्स दिखाया जाएगा। यहाँ पे आपको अपना कंप्लीट एड्रेस लिखनी है। अपने एड्रेस को लिखने के बाद यदि आप सेम पते पर रहेंगे आपको यहाँ पे येस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपकी एड्रेस इस साइड में भी ऐड हो जाएगा। अगर आप किसी और पते पर रहते हैं वहाँ का पता आप देना चाहते हैं तो यहाँ पे आप नो करेंगे और यहाँ पे अपना एड्रेस मेंशन करेंगे। इसके बाद नीचे आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद अपना अदर इन्फॉर्मेशन डिटेल्स मेंशन करेंगे। जैसे अगर आप यूपी के निवासी हैं तो यस करेंगे, नहीं तो आप यहाँ पे नो के ऑप्शन पे सिलेक्ट करेंगे। अगर आप ई एक्स सर्विसमैन है या गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो यस करेंगे, नहीं तो आप इसमें नो को सिलेक्ट करेंगे। यदि आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से आते हैं तो आपको यस करना पड़ेगा, नहीं तो आप इसमें नो को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आपकी आय एनुअल कितनी है वो भी इसमें आपको मेंशन की गई है। अगर आप ई एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट है तो यस करेंगे, नहीं तो आप यहाँ पे नो के ऑप्शन पे सिलेक्ट करेंगे। आपके नाम से कोई भी क्रिमिनल केस दर्ज है तो यहाँ पे यस करेंगे और यहाँ पे डिटेल्स मेंशन करेंगे। यदि नहीं है तो इसमें नो को सिलेक्ट करेंगे एंड यहाँ नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल्स मेंशन करेंगे। सबसे पहले दसवीं की क्वालिफिकेशन आपको मेंशन करनी है। यहाँ पे बोर्ड आपको सिलेक्ट करना है, किस बोर्ड से आप क्वालिफाइड किए हैं। इसके बाद यहाँ पे पासिंग ईयर सिलेक्ट करना है कि कौन से ईयर में आप पास हुए हैं। यहाँ पे अपना दसवीं का रोल नंबर लिखेंगे। परसेंटेज या सीजीपीए से पास किए हैं तो वो यहाँ पे परसेंटेज मेंशन करेंगे। इसके बाद ठीक इसी प्रकार अपने बारहवीं की क्वालिफिकेशन को लिखेंगे। आपके पास डिग्री क्वालिफिकेशन है तो यहाँ पे आप अपने डिग्री को सिलेक्ट करेंगे। वैसे इस पोस्ट के लिए जितना क्वालिफिकेशन मांगा गया है उतना क्वालिफिकेशन अगर आप लिख के सबमिट करते हैं तो फॉर्म सबमिट हो जाएगा। सो फिलहाल हम यहाँ पे इंटरमीडिएट तक की क्वालिफिकेशन इसमें मेंशन करते हैं। जितने भी क्वालिफिकेशन आपको लिखना है यहाँ पे मेंशन करने के बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करेंगे। सबसे पहले अपने फोटोग्राफ को अपलोड करेंगे। यहाँ पे बटन मिलता है चूज़ फाइल का, आपको इस पर क्लिक करना है। जेपीजी फॉर्मेट में ये आपकी फोटोग्राफ मांगी गई है। जहाँ पे आप अपना फोटो रखे हैं आपको वहाँ पे जाना है। फोटो को सिलेक्ट करना है। इसके बाद ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। फोटो आपका यहाँ पे प्रॉपर ऐड हो जाएगा। ठीक इसी प्रकार आपको अपने सिग्नेचर को भी अपलोड करनी है। इसके बाद अपना आधार कार्ड अपलोड करेंगे। इसके बाद अपने दसवीं की सर्टिफिकेट को अपलोड करेंगे। इसके बाद बारहवीं की सर्टिफिकेट को अपलोड करेंगे। इसके बाद अपना कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे। इसके बाद डोमिसाइल सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे। तो चलिए जितनी भी फाइल्स मांगी गई हैं हम इसे अपलोड करते हैं। आधार कार्ड की फाइल जेपीजी फॉर्मेट में मांगी गई है। बाकी दसवीं और बारहवीं की जो सर्टिफिकेट है वो पीडीएफ मांगी गई है। इसके बाद आपको अपने कास्ट सर्टिफिकेट और डोमिसाइल जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करनी है।
सभी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद इसे एक्सेप्ट करना है एंड यहाँ सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद प्रीवियस कुछ इस प्रकार से दिखाया जाएगा। इसके बाद आपको नीचे करनी है। एप्लीकेशन फॉर्म में कोई भी डिटेल्स गलत है तो आप बैक जाके चेंज कर सकते हैं। इस पेज को प्रिंट करना होगा तो यहाँ प्रिंट एक्नॉलेजमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करके प्रिंट आउट ले सकते हैं। कंप्लीट अप्लाई के लिए यहाँ click here to applied post के ऑप्शन पे क्लिक करना है। पोस्ट अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करते ही कुछ ऐसा ऑप्शंस फिर से आपको दिखाया जाएगा, आपको नीचे करनी है। इसमें कुछ ऑप्शंस आपको फिलअप करने पड़ेंगे, कुछ ऑप्शंस आपके फिलअप रहेंगे ऑलरेडी। जैसे अन्य डिटेल्स में सबसे पहले अगर आपके पास कोई भी ओ लेवल की सर्टिफिकेट है तो आपको यहाँ पे यस करना है और इसके बाद उसका डिटेल्स आपको इसमें मेंशन करनी है। अगर आपके पास ओ लेवल की कोई सर्टिफिकेट नहीं है तो यहाँ नो के ऑप्शन पे आप सिलेक्ट करेंगे। यदि आपने टेरिटोरियल आर्मी में दो साल का सर्विस किया है तो यस करेंगे और उसका डिटेल्स इसमें मेंशन करेंगे। अगर आपने नहीं किया तो इसमें नो को सिलेक्ट कर लेंगे। अगर आपके पास एनसीसी बी कैडेट की सर्टिफिकेट है तो यस करेंगे और यहाँ पे डिटेल्स को मेंशन करेंगे। नहीं है तो यहाँ पे नो के ऑप्शन पे सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद अपना प्रेफरेंस इसमें सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद पोस्ट अप्लाई यहाँ पे आपको क्लिक करनी है। आप कौन से पोस्ट को सिलेक्ट करके अप्लाई करना चाहते हैं, ये स्पोर्ट की सर्टिफिकेट के तहत आप अप्लाई करेंगे। तो जैसे आप अपना सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा कि आप कौन से पोजीशन के खिलाड़ी हैं या जो भी हैं उसे आप इसमें सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद नीचे करनी है टूर्नामेंट की डिटेल्स आपको मेंशन करनी है, आपको इस पर क्लिक करनी है। अपने टूर्नामेंट को यहाँ पर सिलेक्ट करना है कि आप किस प्रकार का टूर्नामेंट खेले हैं और इसके बाद डेट यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है कि कौन से डेट में आपने खेला है और आपकी जो सर्टिफिकेट है वो कब आपको मिला है, उसका डेट किसके द्वारा टूर्नामेंट जारी किया गया है वो यहाँ पे आप लिखेंगे। अगर आपको मेडल मिला है तो वो आप इसमें लिखेंगे, नहीं मिला है तो वो भी आप इसमें लिखेंगे। इसके बाद अपना स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पे लिखेंगे। तो चलिए हमारे पास जितना भी है हम यहाँ पे ईयर वाइज इसमें लिख लेते हैं। सभी डिटेल्स को लिखने के बाद आपको सर्टिफिकेट को अपलोड करनी है। पीडीएफ फाइल मांगी गई है, 200 केबी से कम होनी चाहिए फाइल। यहाँ चूज़ फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करके अपलोड कर लेंगे। इसके बाद नीचे आपको आना है, यहाँ आपको इस टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करनी है। इसके बाद आपको यहाँ सबमिट का बटन मिल जाता है, आपको इस बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद कुछ इस प्रकार से फिर से ये पेज आपको मिलेगा, आपको बिल्कुल नीचे करनी है। यहाँ पे चालान पेमेंट करने का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद चालान पेमेंट करने के लिए आपको स्लिप मिल जाएगा। इसके बाद आप इसे ए फोर साइज में प्रिंट आउट लेंगे। प्रिंट आउट करने के बाद किसी भी भारतीय स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के शाखा में जाके आप इसमें जितना अमाउंट फ़ी रखी गई है वो पेमेंट करनी है। पेमेंट करने के बाद होम पेज पर आना है, यहाँ पे बटन मिलता है अपलोड पेमेंट चालान भुगतान, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे यूपी पुलिस की आईडी नंबर लिखनी है, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर लिखेंगे। इसके बाद कैप्चा मिल जाता है, यहाँ पे लिखना है और इसके बाद सबमिट के बटन पे क्लिक करना है। जो चालान नंबर जनरेट होगा वो चालान नंबर यहाँ पे आपको लिखनी है। इसके बाद किस डेट में आपने चालान को पेमेंट किया है वो डेट आप यहाँ कैलेंडर पे क्लिक करके सिलेक्ट करेंगे।
और उसके बाद चालान कॉपी आपको मिलेगा, उसे आप यहाँ पे अपलोड करेंगे। जस्ट आपको चूज़ फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करके इसे अपलोड करनी है। इसके बाद जमा करे के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपकी जो चालान है वो सक्सेसफुल सबमिट हो जाएगा। इसका स्टेटस आपको चेक करने के लिए फिर से आपको होम पेज पर विजिट करनी है। जैसे ही होम पेज पर विजिट करेंगे तो यहाँ पे आपको व्यू एप्लीकेशन स्टेटस का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको फिर से अपने एप्लीकेशन नंबर को लिखनी है और यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखेंगे। इसके बाद कैप्चा कोड लिख के आप यहाँ पे सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे। आपकी जो एप्लीकेशन फॉर्म की स्टेटस है वो आपको इसमें दिखाया जाएगा कि फॉर्म आपका फ़ी पेमेंट हो चुका है कि नहीं हुआ है या फॉर्म सबमिट हुई है कि नहीं हुई है, आपका सारा चीज़ वहाँ स्टेटस में मिल जाएगा। तो स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको सारा प्रोसेस दिखा दिया है कि इसमें क्या-क्या स्टेप आपको फॉलो करना पड़ेगा फ़ी पेमेंट करने के बाद। तो वीडियो पसंद आएगा इस, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई सवाल होगा तो कमेंट जरूर कीजिएगा। ओके गाइस, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।